Hello everyone, welcome to IASPCS simplified. And ये लेक्चर सीरीज मेरी चल रही है ल्यूसेंट सीरीज की। ऑलरेडी मैंने 10 से 12 चैप्टर कंप्लीट कर रखा है। इससे पहले मैंने सुप्रीम कोर्ट पढ़ाया था, ठीक है। अब हम लोग अब हम लोग जा रहे हैं पढ़ने हाई कोर्ट के बारे में, ठीक है। और इससे पहले मैं बता देता हूँ कि हाई कोर्ट और सुप्रीम सुप्रीम कोर्ट का जो इमॉलमेंट्स वाला पार्ट था ना, जजेस को, सीजेआई को कितने कितने इमॉलमेंट्स मिलते हैं, ठीक है, बेनिफिट्स मिलते हैं, वो ऑलरेडी हमने कंप्लीट कर रखा है सुप्रीम कोर्ट में ही, ठीक है। अब हाई कोर्ट से स्टार्ट करते हैं। तो ये लूसेंट की सीरीज़ है, लूसेंट थ्योरी पढ़ाऊंगा, फिर साथ साथ में लूसेंट की Objective कराऊंगा, ठीक है। एक ही वीडियो में दोनों होगा, सो आपको कहीं और जाने की जरूरत नहीं पड़ेगी। एक टॉपिक एक एक ही वीडियो में कंप्लीट होगा, theory plus objective portion as well. दोनों एडिशन 2022 लूसेंट एडिशन है, तो आप उसको आराम से प्रीफर कर सकते हो। सो स्टार्ट करते हैं। कहता है the high court is the head of the judiciary of the state. Supreme court में हम लोगों ने सेंट्रल की बात की थी, तो, तो अगर हाई कोर्ट की बात करेंगे तो वो जुडिशियरी जो है वो स्टेट की सबसे उच्च जुडिशियरी है, ठीक है। अब हम लोग देखते हैं, there are 24 high courts in the country, 3 having jurisdictions over more than one state. एक चीज़ और जानते हैं, हाई कोर्ट की जो ज्यूरिडिक्शंस होती है ना, जो उस, उनके, उनका जो एरिया ऑफ एक्सपेंशन होता है ना, वो एक या एक से ज़्यादा स्टेट हो सकता है, ठीक है। तो अभी हमारे कंट्री में 24 हाई कोर्ट्स हैं और 3 ऐसे हाई कोर्ट्स हैं जिनकी ज्यूरिडिक्शंस एक स्टेट से ज़्यादा में है। तो मैंने क्या कहा, अभी हमारे देश में 24 हाई कोर्ट्स हैं, हाँ, और जिसमें से 3 ऐसी हाई कोर्ट्स हैं जिनकी jurisdictions over more than one state है, ठीक है। आगे बढ़ते हैं। अब, अब 6 हाई कोर्ट्स को जानते हैं हम लोग, जो वो हैं 6 high courts, that is Allahabad, Bombay, Guwahati, Madhya Pradesh, Madras and Rajasthan. ये नाम याद रखिएगा 6 हाई कोर्ट का, जिनमें 11 परमानेंट बेंचेज हैं। याद रखिएगा 11 परमानेंट बेंचेज इसी में हैं, ठीक है। तो मैं फिर से रिपीट कर रहा हूँ, कह रहा है 6 ऐसे हाई कोर्ट्स हैं, इलाहाबाद, बॉम्बे, गुवाहाटी, मध्य प्रदेश, मद्रास और राजस्थान, जिनके पास 11 परमानेंट बेंचेज हैं आपस में, ठीक है। अब परमानेंट बेंचेस का मतलब समझते हैं। परमानेंट बेंचेस का मतलब होता है कि ऐसा हाई कोर्ट जहाँ पे जजेस जो होंगे ना, वो किसी पर्टिकुलर लोकेशन पे एक या एक से ज़्यादा लोकेशन पे सेट करेंगे, ठीक है। और वो लोकेशन जो होगा वो डिफरेंट होगा उनके permanent seat, seat of high court से। ये चीज़ का याद रखना है, ठीक है। जैसे एग्जांपल लेते हैं, the Bombay high court has a permanent bench at Nagpur that takes all up all appeals from Vidarbha region. तो उस पूरे विदर्भ रीजन का, कंप्लीट रीजन का जो नागपुर बेंच है उसमें उनकी चीज़ों अपील्स को लिया जाता है, ठीक है, ठीक है ना, यही है। अब आगे बढ़ते हैं। अब कह रहा है only Karnataka high court has 2 circuit benches at Dharwad and Gulbarga. अब हम लोग समझेंगे सर्किट बेंचेस किसको कहते हैं।
अब हम लोग डिसाइड डिफाइन करते हैं सर्किट बेंचेस को, ठीक है। तो समझते हैं सर्किट बेंचेस जो होती हैं वो वैसी टेरिटरीज के लिए होती हैं, वैसे लोकेशंस के लिए होती हैं जो दूर होती हैं, जो फार फ्लेंज्ड होती हैं, ठीक है। But do not have too many matters to justify. देखिए ऐसी बेंचेस, कोर्ट की बेंचेस जो का जो काफ़ी दूर टेरिटरीज में होंगी, ठीक है, लेकिन वहाँ पे बहुत वो ऐसा एरिया है ना जहाँ पे बहुत सारे इशूज़ या मैटर्स आते नहीं हैं जल्दी से जल्दी, ठीक है। तो उसमें क्या होता है, जो परमानेंट बेंच, बेंच के जो जजेस होते हैं ना, वो साल में एक से दो बार चले जाते हैं उस जगह पे और जाकर के वहाँ के अपील को, वहाँ के केसेस को देखते हैं, ठीक है। तो यही है, जैसे एग्जाम्पल मान लीजिए एक सर्किट सर्किट बेंच है पोर्ट ब्लेयर में, ठीक है, और साथ में कर, और ये यहाँ पर दे रखा है Karnataka high court has two circuit benches, Dharwad and Gulbarga. तो ये दोनों एरिया में लगभग साल में दो बार जाकर यहाँ के हाई कोर्ट के जो जजेस हैं वहाँ जाके सिट करते हैं और अपील सुनते हैं, ठीक है। This is all about permanent benches and circuit benches. तो ये दो टॉपिक, दो कंसेप्ट आपको क्लियर हो गया। अब आगे बढ़ते हैं। कह रहा है अमोंग द यूनियन टेरिटरीज, अब यूनियन टेरिटरीज की बात करते हैं। Delhi alone has a high court of its own, other six UTs have comes under the jurisdictions of different state high court. तो याद रखिएगा, एकमात्र सिर्फ दिल्ली ऐसा है जहां पे उसकी खुद की हाई कोर्ट है, ठीक है, ये बात याद रखिएगा। और जितने भी छः यूनियन टेरिटरीज हैं ना, वो उनके जो हाई कोर्ट्स हैं ना, वो किसी दूसरे स्टेट्स के हाई कोर्ट के ज्यूरिसडिक्शन में आते हैं। इस चीज़ का खास ख्याल रखना हमें कि और जो दूसरे यूटीज़ हैं, UTs other than Delhi will have the high courts of different states having the same jurisdictions. याद रखिएगा, दूसरे स्टेट्स के हाई कोर्ट को यूज़ कर रहे हैं ये लोग, ठीक है। अब कहते हैं एवरी जज of a high court is appointed by the president. बिल्कुल, जो जो भी जज होंगे, जो अपॉइंटेड जज होंगे जज होंगे हाई कोर्ट के, उनको अपॉइंट करेंगे हमारे प्रेसिडेंट, ठीक है। In making appointment as a high court जज, president can consult to the chief justice of India. बिल्कुल, प्रेसिडेंट तो अपॉइंट तो करते ही करते हैं, साथ में उनका एक कंसल्टेटिव मैटर होता है जो कंसल्ट करते हैं किनके साथ, चीफ जस्टिस ऑफ इंडिया के साथ, ठीक है, और एंड गवर्नर के साथ, जिस स्टेट में हाई कोर्ट में जज अपॉइंट होने वाला है उनका, also chief justice of that high court. तो तीन लोगों से कंसल्ट किया जा सकता है, या तो करेंगे, कंपल्सन नहीं होता लेकिन करते हैं, ताकि इससे एक कॉन्फिडेंशियलिटी बनी रहती है और अच्छा रहता है। मतलब एक अगर उनको उनके कंसल्ट से करेंगे तो एक एक हार्मोनियस वे में क्रिएट होगा वो पोस्ट, ठीक है। जैसे हम देख लेते हैं, जो हमारे जज होंगे ना हाई कोर्ट के, हाई कोर्ट के जो जज होंगे उनको उन प्रेसिडेंट तो अपॉइंट करते ही हैं, बट ये कंसल्टेटिव फॉर्म लेते हैं। पहले तो समझ लीजिए गवर्नर से भी लेंगे, चीफ जस्टिस से लेते हैं, plus chief justice of that high court से लेते हैं, ठीक है, chief justice of India plus chief justice of that high court. तो इस चीज़ का ख्याल रखना है हमको, ठीक है। ये कंसल्टेटिव फॉर्म है। अब देखते हैं, आगे बढ़ते हैं।
कह रहा है अ जज ऑफ the high court, अब उस, अब उनके टेन्योर के बारे में समझते हैं। अ जज of the high court can hold office until the age of बासठ ईयर, तो बासठ साल तक वो होल्ड कर सकते हैं ऑफिस को, ठीक है। कह रहा है हाई कोर्ट जज can leave his office. देखिए कुछ कंडीशंस होते हैं जहाँ पे हाई कोर्ट जज जो होते हैं ना वो अपने ऑफिस को छोड़ सकते हैं, ठीक है, वो कंडीशंस को हम समझते हैं, ठीक है। कौन कौन सा है? पहला कंडीशन है कि वो रिजाइन देके कर सकते हैं। रिजाइन कैसे देंगे? तो वो राइटिंग, कंप्लीट रिटर्न में स्टेटमेंट देंगे, एड्रेस करेंगे प्रेसिडेंट ऑफ इंडिया को, ठीक है, वो रिजाइन कर सकते हैं। सेकंड कंडीशन क्या है ये देखते हैं। कहता है बाय बीइंग अपॉइंटेड अ जज ऑफ द सुप्रीम कोर्ट और being transferred to any other high court by the president. या तो सेकंड कंडीशन ये बनेगा, या तो वो जो हाई कोर्ट के जज हैं उनको अपॉइंट कर दिया जाए सुप्रीम कोर्ट के जज से, उनको प्रमोट कर दिया जाए, ठीक है, या फिर उस स्टेट के जो हाई कोर्ट है, जैसे मान लो पटना हाई कोर्ट है, उनको ट्रांसफर कर दिया जाए किसी और स्टेट में, ठीक है, बिल्कुल आगे बढ़ते हैं हम लोग। या तो तीसरा कंडीशन क्या हो सकता है, उसको उनको प्रेसिडेंट ने रिमूव कर दिया हो बाय रिमूवल और by removal by the president, ठीक है। अब देखते हैं मोड ऑफ रिमूवल क्या हो सकता है। The mode of removal of जजेस of high court is same as that of जजेस ऑफ द सुप्रीम कोर्ट। मैंने सुप्रीम कोर्ट के लेक्चर में काफ़ी अच्छे से ये बताया है, तो समझ लीजिएगा जिस तरीके से सुप्रीम कोर्ट के जज को हटाते हैं उसी तरीके से हाई कोर्ट के जज को बताते हैं। अगर अभी तक आपने पिछले लेक्चर्स को नहीं देखा है तो आप जाके प्लेलिस्ट ल्यूसेंट की polity की प्लेलिस्ट जाके आप चेक कर सकते हो, वहाँ पे आपको काफ़ी अच्छे से काफ़ी ढंग से सारे chapter along with objective part आपको मिल जाएगी। अब हम लोग समझते हैं कुछ क्वालिफिकेशंस के बारे में। क्वालिफिकेशंस के बारे में समझेंगे किनका, तो हाई कोर्ट के जज का, जज के बनने का क्वालिफिकेशंस क्या है। पहला कंडीशन तो यही है, सिटीजन ऑफ इंडिया। अब सिटीजन कौन है, कैसे है, ये भी मैंने सिटीजनशिप चैप्टर में पढ़ाया है, आप जाके देख सकते हो। और दूसरा कंडीशन है वो बासठ साल से ज़्यादा नहीं होने चाहिए। तीसरा कंडीशन क्या है ये देखते हैं, must have held for at least ten year of judicial office in territory of India. पहला कंडीशन इसमें है कि वो कम से कम दस साल जुडिशियल ऑफिस, जुडिशियरी की ऑफिस को, को हेल्ड करें, कहाँ पे, तो इंडियन, इंडिया के टेरिटरी में, और experience of at least ten year as advocate of high court, या फिर, अ, दस साल का एक्सपीरियंस होना चाहिए उनके पास एडवोकेसी का, कहाँ पे, तो हाई कोर्ट में ही। कंडीशन क्या है, हाई कोर्ट में ही। या तीसरा कंडीशन है, या स्लैश करके हो रहा है, ठीक है, और of two or more such courts in succession in India. तो याद रखिएगा दस साल का एक कोर्ट में या फिर दो कोर्ट में पाँच पाँच साल मान के चलिए, ठीक है, सक्सेसिव होना चाहिए। आगे बढ़ते हैं। अब सैलरी एंड अलाउंसेस हम लोग ऑलरेडी बात कर रखे हैं सीजेआई की, जजेस की एंड, uh, सुप्रीम कोर्ट के जजेस एंड हाई कोर्ट के जजेस की। तो आप लोग ये जो मैंने सैलरी अलाउंसेस है ना वो, uh, सुप्रीम कोर्ट के जज के वाले चैप्टर में ही डाल दिया, तो आप एक बार देख लेना उसको। Salary and allowances of the high court जजेस are charge on the consolidated fund of the state, याद रखिएगा इनका जो होता है ये स्टेट में होते हैं, तो C F I consolidated fund of state, याद रखिएगा इंडिया नहीं स्टेट की बात हो रही है, और ये दिया जाता है अंडर आर्टिकल दो सौ दो सब क्लॉज थ्री क्लॉज डी, ठीक है। आगे बढ़ते हैं। अब कहता है आफ्टर रिटायरमेंट ऑफ परमानेंट जज, अगर परमानेंट जज रिटायर करते हैं हाई कोर्ट के, तो High court after retirement a permanent जज of high court can not plead और एक्ट इन कोर्ट और before any authority in India. याद रखिएगा, एक बार अगर High Court के जज परमानेंट रिटायर ले लेते हैं तो उसके बाद वो किसी और आ, किसी और कोर्ट में वो जाके फिर से प्लीड नहीं कर सकते। लेकिन एक एक्सेप्शन है, वो अपने से ऊपर जो सुप्रीम कोर्ट है वहाँ पर जाके वो काम कर सकते हैं, और वैसे High Court जहाँ पे वो काम नहीं किए हैं। आगे बढ़ते हैं, अब अब देखते हैं, कह रहा है High Court, देखिए the high court seats and jurisdiction के बारे में कुछ समझते हैं थोड़ा बहुत। कुछ है जिन कहाँ पे उनका टेरिटोरियल ज्यूरिडिक्शन है, कहाँ पे उसकी उनकी प्रिंसिपल सीट्स है। तो name of the high court देखेंगे, फिर उसकी स्टेब्लिशमेंट देखेंगे, टेरिटोरियल ज्यूरिडिक्शन देखेंगे और प्रिंसिपल सीट देखेंगे, ठीक है। आगे बढ़ते हैं। अब देखिए पहली बात हो रही है इलाहाबाद High Court की। ये स्टेब्लिश किया गया 1866 में। अगर आप यूपी पीसीएस दे रहे हो तो आप यूपी की याद रख लो, अगर मैं MPPCS दूंगा तो एमपी की याद रख लूँगा, ठीक है। इस तरीके का ध्यान रखना, दिल्ली का सबको याद रखना है, ठीक है। तो इनका टेरिटोरियल ज्यूरिडिक्शन है उत्तर प्रदेश, और इनकी जो प्रिंसिपल सीट है ना, जहाँ पे वो प्रिंसिपली वो मेन वो बेंच होती है, वो इलाहाबाद में है, और मेन बेंच है bench at Lucknow begin functioning from. अब देखिए इसमें से जो इलाहाबाद बेंच है ना, लखनऊ बेंच, वो कब स्टार्ट हुआ था? 1948 में स्टार्ट हुआ था, ठीक है। अब हम लोग बात करेंगे आंध्र प्रदेश High Court की। आंध्र प्रदेश High Court की अगर हम बात करते हैं तो ये 2019 में स्टार्ट हुआ है। ये आंध्र प्रदेश टेरिटोरियल ज्यूरिडिक्शन में आता है और इसकी जो प्रिंसिपल सीट है वो अमरावती है, ठीक है। अब हम लोग देखते हैं बॉम्बे High Court के बारे में। 1862 में इसको इसको इस्टेब्लिश किया गया और इसकी टेरिटोरियल ज्यूरिडिक्शंस जो है वो महाराष्ट्र, दादर एंड नागर हवेली, गोवा, दमन एंड दीव है। याद रखिएगा इनका एक्सपेंशन टेरिटोरियल ज्यूरिडिक्शन इतना है। कौन कौन सा है? महाराष्ट्र, दादर एंड नागर हवेली, गोवा, दमन एंड दीव। इसकी जो प्रिंसिपल सीट है वो मुंबई है। बेंचेज इसकी कहाँ कहाँ? नागपुर में, जो 1960 में डेवलप की गई, फिर पणजी में गोवा 1948 में, फिर औरंगाबाद में एटीन 1984 में, ठीक है। अब हम लोग बात करते हैं कलकत्ता High Court के बारे में, जो 1862 में एस्टेब्लिश की गई की गई। वेस्ट बंगाल, अंडमान एंड निकोबार का भी याद रखिएगा, ये सबसे बड़ा क्लीचे पॉइंट है यहाँ पे कि आपको ये याद रखना है कि वेस्ट बंगाल का जो है वो अंडमान एंड निकोबार का भी ज्यूरिडिक्शन है, इसमें टेरिटोरियल ज्यूरिडिक्शन है, तो ये काफ़ी इंपॉर्टेंट है, ठीक है। इस बात को मैं हाईलाइट कर देता हूँ क्योंकि आपको याद रखना पड़ेगा। और कलकत्ता इसकी जो है प्रिंसिपल सीट है, circuit bench at Port Blair है इसकी, ठीक है। तो याद रखिएगा अंडमान एंड निकोबार की जब हम बात करें तो हमको कलकत्ता High Court याद होना चाहिए, ठीक है। अब हम लोग बात करते हैं छत्तीसगढ़ छत्तीस छत्तीसगढ़ High Court की। इसको 2000 में स्टेब्लिश किया गया। इसकी टेरिटोरियल ज्यूरिडिक्शन भी छत्तीसगढ़ है, साथ में इसकी जो प्रिंसिपल सीट है वो बिलासपुर है। अब हम लोग दिल्ली High Court की बात करते हैं, ठीक है। ये इसको 1966 में डेवलप किया गया और स्टेब्लिश किया गया। टेरिटोरियल ज्यूरिडिक्शन की दिल्ली है, साथ में इसकी जो बेंच है प्रिंसिपल वो भी दिल्ली होगी, ऑब्वियसली है, ठीक है। आगे बढ़ते हैं हम लोग।
ठीक है, अब देखते हैं हम लोग एक चीज़, अब देखते हैं गुवाहाटी High Court की। 1948 में इसको एस्टेब्लिश किया गया। मोस्टली इसकी जो टेरिटोरियल ज्यूरिडिक्शन है वो असम, ये काफ़ी इंपॉर्टेंट इसलिए क्योंकि ये काफ़ी चीज़ों को अपने अंदर समेटता है। नागालैंड, मिजोरम, अरुणाचल प्रदेश, ये चार है। असम, नागालैंड, मिजोरम, अरुणाचल, आप याद रख सकते हो। A square N M, A N M, A N M होता है ना, एन एम एंड अरुणाचल प्रदेश, ठीक है। ऐसे कोई ट्रिक बना लो आप। इसकी जो प्रिंसिपल सीट है वो गुवाहाटी, बेंचेज इसकी कहाँ पे, Kohima for Nagaland, Aizawl for Mizoram and Itanagar for Arunachal Pradesh. 16। अब हम लोग गुजरात की, गुजरात High Court के बारे में बात कर ले। ये 1960 में स्टैब्लिश किया गया। इसकी जो टेरिटोरियल ज्यूरिडिक्शन है वो कंप्लीट गुजरात है और इसकी जो प्रिंसिपल सीट है वो 16 अहमदाबाद है, ठीक है। अब हम लोग हिमाचल प्रदेश की बात कर लेते हैं। इस, इसको, इसको स्टैब्लिश किया गया 1966 में हिमाचल प्रदेश High Court को। इसकी जो टेरिटोरियल ज्यूरिडिक्शन है वो हिमाचल प्रदेश है और जो इसकी प्रिंसिपल सीट है वो शिमला है, ठीक है। अब आगे देखते हैं। अब एक चीज़ और हम जानते हैं हिस्टोरिकल पॉइंट ऑफ व्यू से, जो कलकत्ता High Court है ना, ये oldest high court of India है, ये चीज़ ध्यान रखना है, ठीक है। और आंध्र प्रदेश में देखा जाए ना तो पहले तेलंगाना के बाइफर्केशन होने से पहले इसकी जो High Court टेरिटोरियल होती थी ना, वो होती थी आपको हैदराबाद में, ठीक है। तो ये दो चीज़ों को ध्यान रखना है हमें। आगे बढ़ते हैं, अब देखते हैं कुछ और हाई कोर्ट्स को। देखो बेसिकली ये है ना कि आप जिस स्टेट पीछे से दे रहे हो उस, उसके ओरिएंटेशन में आपको हाई कोर्ट्स ध्यान रखना है। कुछ हाई कोर्ट्स तो काफ़ी इंपॉर्टेंट है, ध्यान रखना होगा। अब देखते हैं Jammu and Kashmir High Court की बात करते हैं। इसको 1928 में स्टेब्लिश किया गया। इसकी टेरिटोरियल ज्यूरिडिक्शन जो है वो जम्मू कश्मीर एंड लद्दाख की है। प्रिंसिपल सीट इसकी श्रीनगर में है समर में, जम्मू है विंटर में, ठीक है। झारखंड की बात कर लेते हैं, 2000 में बना भी झारखंड, 15 नवंबर 2000 को, ठीक है, जनजातीय दिवस के दिन। और इसकी टेरिटोरियल ज्यूरिडिक्शन है झारखंड, याद रखिएगा जनजातीय दिवस बिरसा मुंडा के याद में होता है। अब हम लोग देख लेते हैं प्रिंसिपल सीट इसकी रांची है, धोनी का घर। अब देखिए हम बात करते हैं कर्नाटका High Court की, 1884 में इसको स्टेब्लिश किया गया, कर्नाटक इसकी टेरिटोरियल ज्यूरिडिक्शन है। और बेंगलुरु इसकी प्रिंसिपल सीट है, इसकी बेंच है धारवाड़, गुलबर्ग, ठीक है, ये याद रखना है। अब थोड़ा जल्दी चलते हैं, केरल High Court को जान लेते हैं। 1956 में स्टेब्लिश किया गया। ये दो रीजन को अपने अंदर समेटता है, इसकी ज्यूरिडिक्शन केरल है और लक्षद्वीप है, और इसकी जो प्रिंसिपल सीट है वो एर्नाकुलम है, ठीक है। आगे बढ़ते हैं, अब हम लोग मध्य प्रदेश की बात कर लेते हैं। मध्य प्रदेश High Court की, इसको स्टेब्लिश किया गया 1956 में। मध्य प्रदेश इसकी टेरिटोरियल ज्यूरिडिक्शन है और इसकी जो प्रिंसिपल सीट है वो जबलपुर है, बेंच इसकी इंदौर एंड ग्वालियर है, ठीक है, याद रखिएगा। अब हम लोग मद्रास High Court की बात कर लेते हैं, काफ़ी पुरानी, 1862, याद रखिएगा, ये भी ओल्डेस्ट टू द ओल्ड है। इसकी जो टेरिटोरियल ज्यूरिडिक्शन है वो तमिलनाडु एंड पुडुचेरी है और प्रिंसिपल सीट जो है वो चेन्नई है, बेंच मदुरई, ठीक है।
अब देख लीजिए कुछ इंपॉर्टेंट इंपॉर्टेंट देख लेते हैं। पटना हो गया, इसकी बिहार है 1960 में इस्टेब्लिश की गई है एंड इसकी पटना ही प्रिंसिपल सीट है, ठीक है। अब इसी तरीके से हम देख लेते हैं तेलंगाना की। तेलंगाना को 2019 में इस्टेब्लिश किया गया, इसकी जो प्रिंसिपल सीट है वो है हैदराबाद और इसकी जो जुरिडिक्शन है वो तेलंगाना है, ठीक है। ऐसे ही आप एक दो जो होगा आप अपने अकॉर्डिंग देख लीजिएगा, वैसे ज़्यादा तो कुछ है नहीं। उड़ीसा High Court की देख लेते हैं, इसको 1948 में स्टेब्लिश किया गया, इसकी जो जुरिडिक्शन है वो उड़ीसा है और इसकी जो प्रिंसिपल बेंच है वो कटक है, ठीक है। अब आगे, this is all about the high court of India. आप जिस भी स्टेट का एग्जाम देने जा रहे हो ना, उस स्टेट के High Court के जजेस का नाम याद रख लीजिएगा और कुछ वहाँ के प्रिंसिपल बेंचेस का और एस्टेब्लिशमेंट ईयर की डेट को डेट को याद कर लीजिएगा। ईयर के साथ डेट भी इंपॉर्टेंट है। This is all about the high court of India. मैंने High Court खत्म किया, सुप्रीम कोर्ट खत्म किया, president, vice president, attorney general of India, comptroller and auditor general of India, prime minister, council of ministers. अब लगभग अब पार्लियामेंट बचा है, आर्टिकल्स बचे हैं कुछ, उसके बाद हम लोग चले जाएंगे सीधे स्टेट के एडमिनिस्ट्रेशन पे, स्टेट के जुडिशियरी पे, ठीक है। This is all about the high court, let's simplified. अब इसकी हम लोग क्वेश्चन देखेंगे Objective फॉर्म में, ठीक है। अब स्टार्ट करते हैं हम लोग स्टेट जुडिशियरी High Court के एमसीक्यू के साथ, ठीक है। क्वेश्चन नंबर वन क्या कह रहा है, who is authorised to transfer the जजेस of one high court to another high court. एक High Court से अनदर High Court में कौन ट्रांसफर कर सकता है जजेस को? तो ये सिंपली the president, president ही कर सकते हैं और कोई नहीं कर सकता है, ठीक है। क्वेश्चन नंबर टू पे चलते हैं। कह रहा है why did you, why did one of the high court in India decree that the that the bandhs and bandhs are unconstitutional and punitive, ठीक है। अब हम लोग देखते हैं बंद्स के बारे में बात हो रहा है, ठीक है, ठीक है। तो ये कह रहा है कि क्यों जो बंद होता है ना, जो भारत बंद हो गया, बिहार बंद हो गया, यूपी बंद हो गया, तो इसको क्यों अनकॉन्स्टिट्यूशनल एंड प्यूनिटिव माना जाता है कुछ High Court के द्वारा। क्वेश्चंस देखते हैं, इसके ऑप्शंस देखते हैं। कहता है it infringes one of the fundamental rights of some groups of people, ठीक है, right to live, right to live peacefully. जैसा देखिए मान लीजिए कहीं पे उसको राइट टू मूव, मान लीजिए कहीं उसको फ्री, फ्रीली कहीं जाना है, अगर बंद हो गया तो नहीं जा पाएंगे ना, तो एक तरीके से फंडा-, फंडामेंटल राइट का वायलेशन है, तो बिल्कुल यस, ए तो हमारा करेक्ट है और यहाँ पे मल्टीपल ऑप्शंस का आंसर भी नहीं है, तो अगला, अगला ऑप्शंस देख लेते हैं, लेकिन जरूरत नहीं है। कह रहा है it is not in exercise of the fundamental freedom, ऐसा कुछ नहीं है। इट एडवर्सली इफेक्ट प्रोडक्शन, ऐसा कुछ है क्या? नहीं है, बिल्कुल नहीं है। होता भी होगा तो ये फंडामेंटल राइट से रिलेटेड तो नहीं है ना, इसके लिए High Court क्यों वो करेगा। It is not a part of right to protest, ऐसा नहीं है, ये तो गलत है। अब आगे बढ़ते हैं, क्वेश्चन नंबर थ्री देखते हैं। कहता है द जजेस of the high court holds office, ठीक है, कब तक? Till they have attained बासठ ईयर ऑफ एज, ठीक है, बिल्कुल। Question number three, question number three answer is B. आगे बढ़ते हैं, अब कह रहा है मैच, क्वेश्चन नंबर फोर देख लेते हैं। कह रहा है मैच, लिस्ट वन में यूटी दिया हुआ है, ठीक है, एंड लिस्ट टू में दिया हुआ है jurisdictions of the high court. देखिए जो टेबल मैंने आपको बताया ना उसका है, ठीक है। तो ये क्वेश्चन नंबर फोर है, क्वेश्चन नंबर फोर। अब देखते हैं पौंडीचेरी, इसका हो जाएगा तो पौंडीचेरी है मद्रास High Court का, ठीक है। अब देख लेते हैं B, Andaman and Nicobar island है कलकत्ता, बिल्कुल ये थोड़ा सा आपको याद करना मुश्किल होगा लेकिन ये याद रखना है, अंडमान एंड निकोबार कोलकाता का है। ए का हो गया वन, बी का हो गया टू, लुक नो फर्दर, लेकिन नहीं ऐसा नहीं है, ए और डी में आपको मैच कर रहा है। तो आगे चलते हैं, लक्षद्वीप का केरल है, ये तो हंड्रेड परसेंट करेक्ट है, सी हो जाएगा। दमन एंड दीव का बॉम्बे है, बिल्कुल फोर, तो ऑप्शन ए हमारा करेक्ट आंसर होगा। आगे बढ़ते हैं, ठीक है। अब देखते हैं क्वेश्चन नंबर फाइव कह रहा है the chief justice of high court is appointed by, high court के जो चीफ जस्टिस हैं उनको, उनको किसके द्वारा अपॉइंट किया जाता है? तो सिंपल सा है, प्रेसिडेंट ऑन द एडवाइस। देखिए प्रेसिडेंट तो रहते हैं, साथ साथ में कंसल्टेटिव एज वेल एडवाइसिव होता है किनका, एडवाइस होता है किनका, गवर्नर का उस स्टेट के, साथ साथ में चीफ जस्टिस ऑफ इंडिया के, ठीक है। आगे बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर सिक्स पे चलते हैं। क्वेश्चन नंबर सिक्स देखते हैं, which of the following state union territories have a common high court, कौन सा स्टेट और यूटी है जिसके, जिसकी High Court कॉमन है, क्वेश्चन नंबर सिक्स है। और ये है पंजाब, हरियाणा एंड चंडीगढ़, ये तीनों का High Court कॉमन है और वो कहाँ है, वो है चंडीगढ़ में, ठीक है। अब हम लोग क्वेश्चन नंबर सेवन में चलते हैं। On which of the following grounds can a जज of the high court be impeached, तो ऐसा कौन सा ग्राउंड है जिस बेसिस पे हम लोग High Court के जज को इम्पीच करेंगे? तो वायलेशन ऑफ द कॉन्स्टिट्यूशन तो हो नहीं सकता है, क्यों नहीं हो सकता है, क्योंकि वो तो खुद गार्जियन ऑफ द कॉन्स्टिट्यूशन होते हैं। तो सेकंड देखते हैं प्रूव्ड मिसबिहेवियर, ये बिल्कुल करेक्ट है। इनकैपेसिटी ऑफ एक्ट एज जज, तो सेम टू सेम जैसा High Court का था ना, जैसा सुप्रीम कोर्ट का था ना जज का इम्पीचमेंट का, सेम टू सेम वही कंडीशंस होगा, उनका भी यही कंडीशन था और यहाँ भी यही कंडीशंस है। दैट इज उनका मिसबिहेवियर बिहेवियर कोई प्रूव कर दे या उनके जो काम करने का तरीका है उनको इनकैपेबल और इनकैपेसिटिव दिखा दे, ठीक है। तो टू एंड थ्री करेक्ट होगा, तो आंसर डी होगा। हम आगे बढ़ते हैं। अब कह रहा है क्वेश्चन नंबर एट पे आते हैं। क्वेश्चन नंबर एट कह रहा है in which year high court of the Madras was establish, तो, तो याद रखिएगा इसको 1862 में स्टैब्लिश किया गया, ठीक है। 1862 में high court in high court in Madras को स्टैब्लिश किया गया। अब हम लोग चलते हैं, कह रहा है देखिए, देखिए तमिलनाडु पीएससी में पूछा है ना, तो आपको याद रखना है कि आपको किस जोन का पढ़ रहे हो, थोड़ा सा उस पर ज़्यादा प्रेशर करना है, ठीक है। अब देखिए कह रहा है which of the following, which one of the following pair is not correctly match, इसमें से कौन ऐसा पेयर है जो करेक्टली मैच नहीं है, ठीक है। तो देखते हैं बॉम्बे, इसकी जो टेरिटोरियल जुरिडिक्शन है वो महाराष्ट्र है, बिल्कुल है, गोवा भी है, दमन एंड दीव भी है। आप मैप में देखोगे कहाँ पे आपको लोकेशन से पता चल जाएगा। दादरा नागर हवेली है तो बिल्कुल ए करेक्ट है। बी देखते हैं कलकत्ता High Court का कहाँ कहाँ टेरिटोरियल जुरिडिक्शन है, ये देखते हैं ये कहाँ कहाँ है, वेस्ट बंगाल है बिल्कुल, अंडमान एंड निकोबार आइलैंड है बिल्कुल, ये एकदम कंफ्यूजन नहीं करना है। अंडमान एंड निकोबार आइलैंड कहाँ है, कलकत्ता में। ऐसे याद रखना कि कोलकाता लोग जो होते हैं वो अंडा बहुत खाते हैं, तो अंडमान एंड निकोबार, ठीक है। अब हम लोग देखते हैं मद्रास High Court की।
टेरिटोरियल जुरिडिक्शंस तो बिल्कुल मद्रास नीचे है, तमिलनाडु होगा और पौंडीचेरी, दोनों करेक्ट है, सी भी करेक्ट है। आगे चलते हैं, गुवाहाटी हाई कोर्ट का क्या है? असम है, अरुणाचल प्रदेश, मेघालय एंड सिक्किम। सिक्किम है क्या? तो नहीं है, तो फिर ये जो गुवाहाटी जो है वो करेक्ट नहीं है। अब आगे बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर टेन पे, ठीक है। <clears throat> क्वेश्चन नंबर टेन क्या कह रहा है, दोनों स्टेटमेंट को देखते हैं कौन सा करेक्ट है ये बताना है हमको, कौन सा करेक्ट है ये बताना है। जब भी क्वेश्चन देखो ना तो पहले चूज करो कि क्या बोल रहा है, करेक्ट बोल रहा है, इनकरेक्ट बोल रहा है, किस स्टेटमेंट को, को पकड़ने के लिए बोल रहा है, ठीक है। तो कीवर्ड्स को पकड़ के हम सेफ रखते हैं ताकि हमारा जो कभी कभी सिली मिस्टेक्स होता है ना वो ना हो, ठीक है। अब आगे बढ़ते हैं, कह रहा है there are twenty one high courts at present in India, ठीक है। तो ट्वेंटी वन तो नहीं है, तो इक्कीस हाई कोर्ट्स तो है नहीं, अभी पच्चीस हाई कोर्ट्स हैं टोटल, ठीक है, इंडिया में। Calcutta, Bombay and Madras high court were established in the year eighteen sixty two। तो देखिए आपको अगर वो टेबल याद रहेगा ना तो आप आराम से बना लोगे, लेकिन Calcutta, Bombay and Madras high court eighteen sixty two में बना था, तो देखिए तो कोलकाता तो 1862 में बना, ये कंफर्म है, लेकिन जो मद्रास हाई कोर्ट है ना वो एटीन नाइन्टीज़ के बाद बना, एटीन नाइन्टी टू के आसपास बना है, तो ये भी करेक्ट नहीं है। तो ऑप्शन वन एंड ऑप्शन टू दोनों करेक्ट नहीं है, तो नीदर वन नॉट टू। अब हम लोग चलते हैं क्वेश्चन नंबर ग्यारह पे। ग्यारह है हमारा question number assertion and reason, ठीक है। कह रहा है असर्शन क्या कह रहा है ये देखते हैं। An award made by a Lok Adalat is deemed to be decree on the civil court, ठीक है। एक ऐसा अवार्ड जो बन जो दिया जाता है लोक अदालत के द्वारा, उसको डिक्री कर दिया जाएगा सिविल कोर्ट के द्वारा, उसको डीम्ड कर दिया जाएगा। ऐसा पॉसिबल है क्या? बिल्कुल पॉसिबल है। इसकी रीजन देखते हैं। कह रहा है award of Lok Adalat is final and binding on all parties and no appeal lies against there thereto before any court. क्या अगर ऐसा होता, ऐसा पॉसिबल है क्या कि लोक अदालत में जो चीज़ जो चीज़ को पारित कर दिया जाए उसको आगे उसको आगे कोई कोर्ट उसको चैलेंज नहीं कर सकता, ऐसा है क्या? ऐसा बिल्कुल नहीं है। सो एब्सोल्युटली असर्शन हमारा करेक्ट है, but reason is not correct. Reason is not correct, even the not correct not the explanation of A, so you can say C is the correct answer. ठीक है, आगे बढ़ते हैं। अब चलते हैं क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व पे। क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व क्या कह रहा है? कह रहा है द मोबाइल कोर्ट, ठीक है। क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व कह रहा है the mobile court of India is the brain child of, एक एक चलता फिरता कोर्ट बनाया गया था, ठीक है। काफ़ी हिस्टोरिकल पर्सपेक्ट से क्वेश्चन है, दो हज़ार आठ का क्वेश्चन है, बीपीएससी में पूछा गया है। कह रहा है the mobile court of India is the brain child of, किसका ब्रेन चाइल्ड है? घूमता फिरता कोर्ट। तो आप इस चीज़ को याद रख लो, जस्टिस भगवती, ठीक है, याद रखिएगा, पीआईएल का कंसेप्ट इन्होंने ही दिया था। अब आगे बढ़ते हैं। कह रहा high court जज addresses his letter of resignation to, किसको किसको देंगे ये रेजिग्नेशन? बिल्कुल ये देंगे द प्रेसिडेंट को, इसमें कुछ सोचना ही नहीं है। कह रहा which one of the following Indian state does not keep its own high court, ऐसा कौन सा हाई स्टेट है जो अपने हाई कोर्ट को कीप नहीं करके रख सकता है, जो नहीं रखा है? तो देखिए उड़ीसा का है, हिमाचल, सिक्किम, मणिपुर का नहीं है, ठीक है, आगे बढ़ते हैं। अब कह रहा है देखिए वो जो टेबल है ना, आप थोड़ा सा उस पर एक बार में वो याद होगा नहीं, मैं श्योर हूँ, लेकिन आप जिस स्टेट की पीसेस दे रहे हो, नॉर्थ ईस्ट का हो गया, कुछ सेंसिटिव जोन्स हो गए, जैसे दिल्ली हो गया, बिहार हो गया, उड़ीसा हो गया, नॉर्थ ईस्ट हो गया, कुछ कुछ मतलब जो पिक्यूलियर्स एंड पॉपुलर है, जैसे कुछ वेस्ट बंगाल का हो गया, उनके बेंचेस को याद कर लिए, तो ऐसा कुछ चीज़ों को याद करके रखना है। क्वेश्चन नंबर फिफ्टीन चलते हैं। अब कह रहा है which one of the following high courts has the largest number of benches, ऐसा कौन सा कोर्ट है जिनकी लार्जेस्ट नंबर ऑफ बेंचेस हैं, ठीक है, तो इसके हो जाएंगे कलकत्ता High Court नहीं, गुवाहाटी High Court का सबसे ज़्यादा बेंचेस है, याद रखिएगा, ठीक है, गुवाहाटी High Court का नंबर ऑफ बेंचेस सबसे ज़्यादा है। आगे बढ़ते हैं। अब कह रहा है which one of the following is not the main jurisdictions of the high court of the state, तो ऐसा कौन सा है जो मेन ज्यूरिडिक्शंस नहीं है High Court का स्टेट का। ओरिजिनल ज्यूरिडिक्शंस तो है, सुपरवाइजरी भी है, एपिलेट भी है, बट एडवाइजरी ज्यूरिडिक्शंस नहीं है, ठीक है। आगे बढ़ते देखिए UPPCS मेंस में दो हज़ार सात में पूछा है, उस वक्त UPPCS के मेंस में Objective क्वेश्चंस आते थे। अब देखते हो क्वेश्चन नंबर सेवनटीन क्या कह रहा है, कह रहा था first high court, first high या सुप्रीम कोर्ट जज who voluntarily made public his asset is. देखिए अपने अपने मूड से उन्होंने अपने आप से आकर के अपनी जो एसेट्स थी वो पब्लिकली बताई, ठीक है। तो ऐसे कौन से जज थे? ऐसे थे आपको जस्टिस के कानन, याद रखिएगा, काफ़ी अच्छा क्वेश्चन है, काफ़ी हिस्टोरिकल पर्सपेक्टिव से काफ़ी अच्छा क्वेश्चन है और ये UPPCS प्रीलिम्स से पूछा गया क्वेश्चन है, ठीक है। क्वेश्चन नंबर एटीन पे चलते हैं। क्वेश्चन नंबर एटीन क्या कह रहा है, कह रहा है consider the following statement regarding the high court of India. अब High Court के बारे में कुछ स्टेटमेंट्स हैं, उसको हम लोग समझते हैं, ठीक है। अब हम उसको, हमको इसमें खोजना क्या है वो पहले जाते हैं। तो इसमें पूछ रहा है कौन सा करेक्ट है, तो करेक्ट पे खोजना है, ठीक है। तो देखते हैं क्वेश्चन नंबर एटीन। अब देखिए कह रहा है there are eighteen high courts in the country, बिल्कुल गलत है, ये तो साफ गलत हो गया, क्योंकि हमारे यहाँ तो अभी पच्चीस, पच्चीस High Court है, ठीक है। तो ये तो साफ गलत हो गया, तो पहला मेरा डिस्कार्ड हो गया, तो मैं ऑप्शंस डिस्कार्ड करता हूँ, ये कट हो गया, ये कट हो गया, ठीक है। अब लेकिन देखिए एक चीज़ आपको और ध्यान रखना पड़ेगा, ठीक है, क्वेश्चन नंबर एटीन है ना, एक चीज़ और आपको ध्यान रखना पड़ेगा कि क्वेश्चन कब पूछा गया है। एट प्रेजेंट की बात करें हम तब तो ये गलत हो जाएगा वन, बट क्या क्वेश्चन पूछा गया यूपीएससी दो हज़ार एक में, दो हज़ार एक में अठारह High Court ही थे, ठीक है। तो ये क्वेश्चन अभी वैलिड नहीं है, अगर उस तरीके से देखा जाए तो वैलिडिटी इसकी खत्म हो जाती है, ठीक है। तो हम लोग देखते हैं अगला स्टेटमेंट देखते हैं, three of them have jurisdictions over more than one state, बिल्कुल ये तो करेक्ट है, अभी भी ये वैलिड है। No UT have high court of its own, ऐसा है क्या? बिल्कुल गलत है ये, ऐसा नहीं है। क्वेश्चन नंबर फोर देखते हैं, जजेस of the high court held office till the age of बासठ, बिल्कुल करेक्ट है। तो चौथा करेक्ट है, दूसरा करेक्ट है, और दो हज़ार एक के से देखें तो पहला भी करेक्ट है, तो ऑप्शन ए करेक्ट है एज पर टू थाउजेंड वन, ठीक है। आगे बढ़ते हैं, कह रहा है टू, लेकिन अगर अभी की बात करें तो पच्चीस High Court है, अब कह रहा है क्वेश्चन में which one of the following funds in which, ऐसा कौन सा फंड है जिससे सैलरीज ऑफ द जजेस ऑफ the high courts of state उनको पे किया जाता है, तो ये है consolidated fund of India, sorry state. याद रखिएगा यही होता है क्लीचे, अगर आप जल्दबाजी में क्वेश्चन कर रहे हो तो आप यहाँ पे इंडिया मार के आगे बढ़ जाओगे। मेरे साथ ऐसा बहुत बार हुआ है, ठीक है। मैंने कुछ एग्जाम भी क्वालिफाई किए हैं जिससे मेरा, मैंने इसको बाद में रेक्टिफाई किया, पेशेंसली इन चीज़ों को पढ़ने की कोशिश किया और उन चीज़ को पॉइंट आउट करने की कोशिश किया जहाँ से हमारी गलतियाँ बढ़ती है, ठीक है। तो याद रखिएगा कंसोलिडेटेड फंड ऑफ इंडिया, तो आपके दिमाग में आ जाना चाहिए यहाँ पे आप क्या गलती करोगे, हाँ स्टेट और इंडिया के बीच में जल्दी से हरीनेस में मार दोगे तो तुरंत मैं उसको पॉइंट कर लूँगा, अच्छा स्टेट को मारना है आंसर, फिर ऐसा करके आगे बढ़ेंगे। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी पे चलते हैं। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी क्या कह रहा है, which one of the following high courts has the territorial jurisdictions over Andaman Nicobar island. Andaman and Nicobar island पे किसकी टेरिटोरियल ज्यूरिडिक्शंस है, कौन से कोर्ट की, तो कलकत्ता हाई कोर्ट की है। और ये इंपॉर्टेंट, सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है अगर इस व्यू से देखा जाए उस टेबल से तो, ठीक है। हालांकि ये भी याद रखना है कि कलकत्ता हाई कोर्ट सबसे ओल्डेस्ट हाई कोर्ट है, ये भी याद रखना है, डेट भी याद रखना है, साथ साथ में इस चीज़ का ख्याल रखना है कि अंडमान एंड निकोबार, ठीक है। अब चलते क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी वन पे। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी वन क्या कह रहा है ये देखते हैं। कह रहा है कुछ स्टेटमेंट्स दे रखे हैं, the highest criminal court of, of the district of the court of districts are session जज। आगे देखते हैं क्या दे रखा है। हाँ, पहले हम लोग ये समझते हैं कि इसमें कह रहा है कि करेक्ट, सारा करेक्ट फाइंड करना। तो पहला ऑप्शन देखते हैं, कह रहा है the highest criminal court of the district is the court of district and session जज, बिल्कुल करेक्ट स्टेटमेंट है। कह रहा है कोई भी डिस्ट्रिक्ट है उसके जो हाईएस्ट क्रिमिनल कोर्ट है ना वो कोर्ट ऑफ डिस्ट्रिक्ट है या सेशन जज है, बिल्कुल करेक्ट है। आगे चलते हैं, क्वेश्चन ऑप्शन नंबर टू कह रहा है the district जज are appointed by the governor in consultation with the high court, this is also absolute, absolutely correct, ठीक है। डिस्ट्रिक्ट जजेस को जो अपॉइंट करेंगे वो होंगे गवर्नर और कंसल्ट लेंगे वो हाई कोर्ट के, ठीक है, हाई कोर्ट का कंसल्ट लेंगे, ठीक है, बिल्कुल करेक्ट है। थर्ड कह रहा है, देखिए यही तो है यहाँ पे, इसी बात पे तो वो इशू उठ रहा है ना, कानून मंत्री कह रहे हैं कि एक तरीके का एक प्रोसीड, प्रोसीजर होना चाहिए उनके अपॉइंटमेंट का, किसी के कंसल्ट में आप कर दिए, किसी कोर्ट से कंसल्ट लेके आप कर दिए, तो एक, एक तरीके का कॉम्पिटिटिवनेस नहीं है, एक तरीके का एक तरह से हायरार्की सेटअप हो जा रहा है, ठीक है। ऑप्शन नंबर थ्री पे चलते हैं, कह रहा है person to be eligible for the appointment of the district जज should be an advocate or a pleader of seven years standing or more or an office officer in judicial service of the union of the state. तो तीसरा भी करेक्ट है, बिल्कुल करेक्ट है। सात साल कहीं ना कहीं उसको स्टैंडिंग सेवन ईयर का वो एक्सपीरियंस होना चाहिए, ठीक है, एडवोकेसी का, ठीक है, और या फिर ऑफिसर होना चाहिए जुडिशियल सर्विसेज में यूनियन ऑफ द इंडिया में, ठीक है, ये भी करेक्ट है। ऑप्शन नंबर फोर पे आते हैं, कहता है when the session जज अवार्ड्स डेथ सेंटेंस, ठीक है, it must be confirmed by the high court before it is carried out. तो याद रखिएगा कोई सेशन जज होगा, कोई डिस्ट्रिक्ट कोर्ट होगा, अगर, अगर वो डेथ सेंटेंस को वो करता है, अवार्ड करता है, सुनाता है किसी को, तो इसको कंफर्म किया जाना चाहिए High Court के सामने, ठीक है। तो ये ऑल स्टेटमेंट करेक्ट है। यूपीएससी 2004 का क्वेश्चन है और ये कंप्लीट फोकस्ड, कंप्लीटली फोकस्ड है High Court पे as well as the district court और सेशन कोर्ट पे, ठीक है। तो याद रखिएगा डिस्ट्रिक्ट कोर्ट भी याद इंपॉर्टेंट रखना है। क्वेश्चन नंबर 22 पे चलते हैं। क्वेश्चन नंबर 22 क्या कह रहा है? हाँ, कहता है गिवन ऑप्शंस है, स्टेटमेंट देखना है और इसमें पूछ क्या रहा है कौन सा करेक्ट है कौन सा करेक्ट नहीं है। सीधे पूछ रहा है which of the following above is are correct, तो करेक्ट देखना है। कह रहा है there are 21 high courts, देखिए कब की बात करिए, 2005 का बात कर रहा है, तो अभी के केस में अगर हम देखेंगे तो ये तो कट जाएगा, बट 2005 के कंडीशन में ये सही है क्योंकि अभी 25 High Court है। आगे चलते हैं, कह रहा है Punjab Haryana and the UT of Chandigarh have common high court, बिल्कुल एब्सोल्युटली करेक्ट है। Punjab Haryana and UT of Chandigarh have a common high court which is in Chandigarh. कहाँ पे है? चंडीगढ़ में है। Chandigarh high court is the common high court of Punjab Haryana and Chandigarh, ठीक है। तो दूसरा मेरा तो 100% करेक्ट है। थर्ड कह रहा है national capital territory of Delhi has a high court of its own, बिल्कुल सही है, दिल्ली की High Court दिल्ली में ही है। 2 3 तो करेक्ट है। तो अभी के अकॉर्डिंग अगर ये क्वेश्चन 2022 में पूछा जाए ना तो ऑप्शन 2 एंड 3 करेक्ट होगा, 1 करेक्ट नहीं होगा क्योंकि यहाँ पे 25 जजेस हैं, ठीक है। तो मैं अभी के अकॉर्डिंग बनाऊंगा, हालांकि 2005 में दिखाया था तो ये तीनों करेक्ट होता। आगे बढ़ते हैं, क्वेश्चन नंबर 23 को देखते हैं। 23 क्या कह रहा है? कह रहा है in India every state has a high court, high court in its territory. ऐसा नहीं है, सारे स्टेट्स यूटी में ऐसा नहीं है कि हर जगह है, बिल्कुल पहला तो रॉन्ग हो गया। अब देखते हैं reason, the constitution of India provides a high court in each state, provide तो करती है लेकिन होती नहीं है, ठीक है, याद रखिएगा किसी किसी कहीं कहीं पे एक High Court दो तीन जगहों का High Court होता है, ठीक है। तो ए फॉल्स है, रीज़न करेक्ट है। आगे बढ़ते हैं, क्वेश्चन नंबर 24 क्या कह रहा है, ठीक है, 24 कह रहा है स्टेटमेंट्स को देखना है और खोजना है कौन सा करेक्ट है इसमें, ठीक है। तो कह रहा है the mode of removal of जज of the high court in India is same as that of removal of the जज of the supreme court, ठीक है। तो बिल्कुल करेक्ट है, एब्सोल्युटली करेक्ट है। जैसा रिमूवल का सेम प्रोसेस है ना High Court के सुप्रीम कोर्ट के जजेस का, वैसा ही रिमूवल है High Court के जजेस का, ठीक है। कोई ऑप्शन नंबर 2 देखते हैं, कहता है after retirement from the office a permanent जज of the high court can not plead और act in any court और before any authority of India. बिल्कुल गलत है, क्योंकि यहाँ पे तो वो सुप्रीम कोर्ट में कर सकते हैं ना प्लीड, बिल्कुल सुप्रीम कोर्ट में कर सकते हैं, तो ये गलत है। ऑप्शन 2 बिल्कुल हमारा गलत है, option 1 is only correct, so option A is correct. आगे बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर 25 पे। क्वेश्चन नंबर 25 देखते हैं, कह रहा how many high courts in India have jurisdictions over more than one state, एक स्टेट से ज़्यादा है, यूटी not included, सिर्फ स्टेट की बात करिए, ठीक है। तो क्वेश्चन में कह रहा है कि ऐसे कितने हाई कोर्ट्स हैं जिनके पास एक से ज़्यादा स्टेट्स की ज्यूरिडिक्शंस है, तो ये है 2, ठीक है, मुंबई और गुवाहाटी High Court, क्योंकि यहाँ सिर्फ यूटी को इंक्लूड नहीं कर रहा है इसलिए 2 है, याद रखिएगा, नहीं तो फिर पंजाब भी हो जाएगा, हर-, पंजाब हरियाणा भी हो जाएगा, और भी वेस्ट बंगाल भी हो जाएगा, बहुत सारे हो जाएंगे, लेकिन एक सिर्फ स्टेट्स की बात कर रही है तो 2 है, ठीक है। अब चलते हैं क्वेश्चन नंबर 26 जो कि हमारा लास्ट क्वेश्चन है, यूपीएससी में पूछा गया ये क्वेश्चन है, ठीक है। देखते हैं क्वेश्चन क्या कह रहा है, विद रेफरेंस टू लोक अदालत, ठीक है।
With reference to Lok Adalat which of the following statement is correct, कौन सा स्टेटमेंट करेक्ट है, ठीक है, देखते हैं। कहता है Lok Adalat have the jurisdictions to settle the matter at pre litigative stage and not those matters pending before any court, ठीक है, करेक्ट पूछ रहा है तो ये बिल्कुल गलत है, ठीक है। अगला देखते हैं, Lok Adalat can deal with matter with which are civil not criminal in nature, तो ये एब्सोल्युटली करेक्ट है, ठीक है। सिविल्स मैटर को ही डील करेगा, क्रिमिनल्स, क्रिमिनल्स जो मैटर है उसको नहीं करेगा, ये चीज़ ध्यान रखिएगा। तो ये तो सबसेट हो जाएगा ना इस ऑप्शन वन का, तो बी मेरा करेक्ट है। सी देखते हैं, every Lok Adalat consist of either serving और retired judicial officers, every Lok Adalat consist of either serving और retired judicial officers only and not only any, बिल्कुल गलत है, ऐसा कुछ नहीं है, एमिनेंट पर्सनालिटीज भी होते हैं, ठीक है। तो ऑप्शन बी हमारा करेक्ट आंसर है, तो ऑप्शन बी पे हम लोग टिक करेंगे। याद रखिएगा लोक अदालत काफ़ी इंपॉर्टेंट है, बीपीएससी में या फिर किसी स्टेट पीसीएस में मैंने बहुत बार इस क्वेश्चन को देखा है। This is all about the High Court of India. अगर आपको लगता है मेरा कंटेंट सही में वाकई में अगर आपको लूसेंट को मैंने, अ, सिंप्लीफाई किया है as my name suggest IASPCS simplified, तो आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, शेयर कीजिए अपने दोस्तों के साथ, कहिए कि हाँ देखिए यहाँ से आप पढ़ सकते हो लूसेंट या फिर कोई भी चीज़ है जो मैं पढ़ा रहा हूँ। मैं मेरी ट्रिक्स वाली सीरीज चल रही है, अभी मैं घटना चक्र geography करा रहा हूँ, घटना चक्र फिजिक्स ऑलरेडी कंप्लीट है। आप फिजिक्स देखो, अगर आप, अगर आपको फिजिक्स में जीरो नॉलेज भी है ना, फिर भी मैं गारंटी देता हूँ कि आपकी फिजिक्स करेक्ट हो जाएगी, क्योंकि मेरा बैकग्राउंड साइंस है, मैं इंजीनियरिंग ग्रेजुएट हूँ, इवन मैं, मैंने मास्टर कर रखा है, इवन मैंने बहुत सारे एग्जाम क्वालिफाई किए हैं, including ISRO, D M R C assistant manager, even I have given interview of U P P C L, U P C L interview, ठीक है। तो और अभी मैं वर्किंग हूँ, तो आप इस चीज़ को आप ईजिली जाके चेक कर सकते हो, ठीक है। Thank you.